हेलो स्टूडेंट्स, तो बच्चों आज हम general knowledge में चैप्टर 12 बर्ड्स के बारे में सीखेंगे। बर्ड्स मीन्स पक्षियों। तो चलो हम स्टार्ट करेंगे। बर्ड्स हैव विंग्स मीन्स कि बर्ड्स को पंख होते हैं। सो they can fly, इसलिए वो उड़ सकते हैं। They have strong beaks but no teeth. उनके चांच बहुत मजबूत होते हैं लेकिन उनके दांत नहीं होते हैं। They lay eggs, वो अंडे देते हैं। They build nest to live in. Birds nest बनाते हैं रहने के लिए। नेक्स्ट आगे the picture of birds and their names are given below. तो बच्चों यहाँ पर कुछ बर्ड्स के पिक्चर और उनके नाम यहाँ पर नीचे दिए गए हैं। चलो अब हम सीखेंगे। तो यहाँ पर फर्स्ट बर्ड है स्पैरो। स्पैरो मीन्स गोरैया, हिंदी में हम गोरैया कहते हैं। नेक्स्ट है पिजन। पिजन मीन्स कबूतर। नेक्स्ट है क्रो। क्रो मीन्स कौवा। नेक्स्ट है पैरोट। पैरोट मीन्स तोता। नेक्स्ट है कॉक। कॉक मीन्स मुर्गा। नेक्स्ट है काइट। काइट मीन्स चील, जो वाइल्ड बर्ड है। नेक्स्ट है कुकू। कुकू मीन्स कोयल। नेक्स्ट है आउल। आउल मीन्स उल्लू। नेक्स्ट है क्रेन। नेक्स्ट है डक। डक मीन्स बतख। नेक्स्ट है स्वान। स्वान मीन्स हंस। नेक्स्ट है ईगल। ईगल मीन्स गरुड़। एंड लास्ट में यहाँ पर है पीकॉक। पीकॉक को हम मोर कहते हैं। तो बच्चों हमने यहाँ पर ये सारे बर्ड्स देखे। तो चलो आगे हम इसकी एक्सरसाइज करेंगे। यहाँ पर क्वेश्चन में है answer the following question in one word. तो आपको यहाँ पर नीचे दिए गए क्वेश्चन के लिए एक शब्द में आंसर देना है। तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है which bird has a red beak, means की लाल कलर, लाल रंग की चांच कौन सी बर्ड को होती है। तो यहाँ पर आंसर आएगा पैरोट। तो आपको यहाँ पर लिखना है parrot. Next, which bird is kept as a pet in a cage, पिंजरे में कौन से बर्ड को रखा जाता है। तो यहाँ पर आंसर आएगा पैरोट। तो आपको यहाँ पर लिखना है parrot. Next, which bird sings sweetly in spring, means कि वसंत ऋतु में कौन सा, कौन सी बर्ड मीठे से गाती है। तो आंसर आएगा कुकू। तो आपको यहाँ पर लिखना है कुकू।
Next, which bird lays its egg in the nest of crow? Means कि क्रो के नेस्ट में कौन सी बर्ड अंडे रखती है? तो आंसर आएगा कुकू। तो आपको यहाँ पर लिखना है cuckoo. Next, which bird is our national bird? हमारा राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? तो यहाँ आंसर आएगा पीकॉक। पीकॉक हमारा नेशनल बर्ड है। Next, which bird is found at the lakes in the Himalayas? Himalaya के सरोवर में कौन सी बर्ड देखी जाती है? तो उसका आंसर आएगा स्वान। तो आपको यहाँ पर लिखना है swan. And last question, which bird spreads its feathers and dances with joy in the rainy season? Means कि बारिश के मौसम में कौन खुश होके अपने पंख फैलाकर नाचते हैं? तो कौन सा बर्ड? तो आंसर आएगा पीकॉक। तो आपको यहाँ पे लिखना है पीकॉक। तो बच्चों इसी तरह आपको फर्स्ट क्वेश्चन अच्छे से समझने हैं और बाद में आपको ब्लैंक में उसके आंसर बर्ड्स के नेम लिखने हैं। तो बच्चों हमारा चैप्टर यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। So bye bye, thank you.